टीवी इंडस्ट्री पर इस वक्त दुखों का पहार तूट पड़ा है जानी मानी एक्ट्रिस अंकिता लोखंडे के पिता अब इस दुनिया में नहीं रहे हैं एक्ट्रिस के पिता ने लंबी बिमारी के बाद इस दुनिया को अलविदा कह दिया आईए जानते हैं ये सब कुछ कैसे हुआ नमस्कार दोस्तों बोल स्काय में आपका स्वागत है टीवी जगत से एक और बुरी खबर सामने आई है एक्ट्रेस अंकिता लोखंडे के पिता शची कांथ लोखंडे का निधन हो गया है शची कांथ लोखंडे 68 साल के थे और उन्हें बिमारी की चलते कुछ दिनों पहले ही अस्पताल में भरती कराया गया था इससे पहले भी एक्ट्रेस के पिता की हालत बिगडी थी और उन्हें अस्पताल में भरती कराया गया था शैशी कांथ लोखंडे ने 12 अगस्त की देड़ शाम को इस दुनिया को अलविदा कह दिया ऐसे में एक्ट्रेस और उनका परिवार सद्वे में है हालांकि अब तक उनके निधन का कारण सामने नहीं आया है मेडिया रिपोर्ट्स के मताबिक अंकिता लोखंडे के पिता यानि शैशी कांथ लोखंडे का अंतिम संसकार 13 अगस्त को ओशी वारा शम्शान घाट में सुभा 11 बजे होगा लेकिन अंकिता या उनके परिवार की तरफ से अपता किसे लेकर कोई ओफिशल स्टेट्मेंट जारी नहीं किया गया है बता दे शैशी कांथ लोखंडे लंबे समय से भी मार चल रहे थे इससे पहले भी उन्हें अस्पताल में भर्दी कराया जा चुका था आपको ये भी बता दी कि अंकिता ने पिछले दिनों ही फादर्स डे पर अपने पिता के लिए एक प्यारा सा पोस्ट लिखा था अंकिता ने फोटो शेयर करते हुए कैप्शन में लिखा था हैपी फादर्स डे मेरे पहले हीरो जो मेरे पिता रहे है मैं इस समय अपनी feelings को सही तरीके से बता नहीं पा रही हूँ कि मैं आपके लिए क्या महसूस करती हूँ मैं आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ मैंने आपको कई चीजों के लिए struggle करते देखा है मैं जब छोटी सी बच्ची थी आपको हमेशा struggle करते देखा लेकिन आपने कभी अपने struggle को बच्चों का struggle नहीं बनने दिया उन्हें सब कुछ दिया, मुझे पंक दिये, जिससे मैं उड़ सकूँ आपने मुझे वो सब दिया, जो जिन्देगी में मुझे चाहिए था हलांकि तब वो ठीक हो गए थे, जिसके बाद उन्हें अस्पताल से छुट्टी मिल गई थी अंकित अलो कंडे की बात करें तो उन्हें पवितर रिस्ता में निभाय रोल अर्चना के लिए जाना जाता है इसी सीरियल से उनकी और दिवंगत अभिनेता सुशान्त सिंग राजपूत की लव स्टोरी भी शिरू हुई थी लेकिन बाद में दोनों का ब्रेक अप हो गया फिलाल इस वीडियो में इतना ही वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें